दोस्तों, jaiprakash power ventures limited की बात करें तो स्टॉक के अंदर लग गया आज अपर सर्किट और दूसरी तरफ जेपी एसोसिएट में लग गया लोअर सर्किट। तो उसके पीछे वजह क्या बनी, एक कंपनी में अपर सर्किट और दूसरे में लोअर सर्किट, समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से आखिर चल क्या रहा है। क्या इस समय jp power में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए और क्या जेपी एसोसिएट से निकलने का वक्त आ चुका है। यहाँ पे एफ I D I ने आज बाजार में चौंका दिया है। सबसे जो बड़ी बात है पावर सेक्टर के लिए अब बजट नया आने वाला है, क्या सरकार की तरफ से अनाउंसमेंट हो सकती है और क्या इस समय jp power जो अभी भी बहुत कम प्राइस में स्टॉक मिल रहा है, क्या इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। अब क्वार्टर वन भी आने वाला है, कैसी संभावना रह सकती है उसको जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले बाजार की बात करें तो आज B S E Sensex seventy seven thousand three hundred forty one के स्तर पे क्लोजिंग थी, वन हंड्रेड थर्टी वन पॉइंट की तेजी थी, यानी point one seven percent upper closing थी बाजार ने। लेकिन आज बाजार को एफ आई का साथ नहीं मिला। आज एफ आई ने thirteen thousand seven hundred twenty crore का नया इन्वेस्टमेंट किया, लेकिन सामने fourteen thousand three hundred seventy four crore की उनका उन्होंने बिकवाली कर दी। तो उनकी जो बिकवाली का आंकड़ा है वो six hundred fifty three crore है। और ये दूसरा ट्रेडिंग सेशन है, फ्राइडे को भी उन्होंने सत्रह सौ नब्बे करोड़ का माल बेचा था, यानी पिछले दो ट्रेडिंग सेशन से फिर से वो बिकवाल बन गए। इस महीने में अब तक three thousand two hundred thirty eight crore उन्होंने बिकवाली कर दी है, यानी पूरी तरह से अभी बाजार में लौट के नहीं आए नई सरकार बनने के बाद भी एफ आई। दूसरी तरफ डी आई का भी साथ बाजार को नहीं मिला। आज डी आई ने eleven thousand two hundred fifty one crore का नया इन्वेस्टमेंट किया, लेकिन सामने twelve thousand seventy one crore की बिकवाली कर दी। तो उनकी जो बिकवाली का आंकड़ा है वो eight hundred twenty crore negative है, यानी आठ सौ बीस करोड़ का उन्होंने भी माल बेचा। आज दोनों ही एफ I D I बाजार में बिकवाल थे, भले ही बाजार में पॉजिटिव क्लोजिंग हमने देखी है, रिटेल इन्वेस्टर के दम पे आज क्लोजिंग पॉजिटिव रही है। अभी तक twenty thousand six hundred twenty six crore का फ्रेश इन्वेस्टमेंट किया है डी आई ने, तो डी आई तो बाजार में अभी भी खरीदार बने हुए। अब जयप्रकाश की बात कर ले तो स्टॉक की शुरुआत तो पॉजिटिव हुई 19.40 पर, क्लोजिंग थी फ्राइडे की 19.19, इंट्राडे में 19.20 का लो भी बना, यानी अच्छी बात है कि गिरावट नहीं हुई, लेकिन निचले लेवल तक स्टॉक गया और वहाँ से एक शानदार तेजी की संभावना बनी। बड़े फटाफट उसका जो खरीदारी शुरू हुई 20.15 पर देखिए कि 5% का अपर सर्किट लग गया, स्टॉक आ गया बीस रुपये के पार। तो काफ़ी दिन से स्ट्रगल कर रहा था बीस रुपये पार जाने को, बीस रुपये पार हो गया तो एक नई तेज़ी बना सकता है स्टॉक। अब यहाँ पे इसके लिए एक और अच्छी ये गुड न्यूज़ भी है कि स्टॉक स्टेज वन में आ चुका है ए एस एम लिस्ट में चौदह जून को ही, और लग रहा है कि जल्द ही पूरी तरह से ए एस एम लिस्ट से बाहर हो जाएगा अभी। अब यहाँ पे ये देख ही सकते हो कि काफ़ी दिन के बाद आज स्टॉक में हमने ट्वेंटी रुपीज़ देखा है। स्टॉक काफ़ी समय से सेवनटीन से लेकर नाइनटीन के आसपास ही स्ट्रगल कर रहा था पिछले दस पंद्रह दिन से, लेकिन फाइनली अब आप देखें तो वो प्राइस आ गई है जो तीन जून को आई थी, जिस दिन हमारे एग्जिट पोल के नतीजे आए थे उस दिन बीस रुपये स्टॉक पहुंचा था, अब वापस बीस रुपये पहुंच गया, यानी यहाँ से एक नई तेजी को स्टॉक अब दौड़ सकता है, तैयार हो सकता है। लेकिन दूसरी तरफ जेपी एसोसिएट में आज लोअर सर्किट लग गया, 10.25 पर स्टॉक आ गया, लगातार गिरते हुए काफ़ी नीचे आ गया और हो सकता है कि सिंगल डिजिट में चला जाए। और इसके पीछे सबसे बड़ा रीज़न है कि जो यहाँ पे एनसीएलटी के तहत इसके ऊपर कार्रवाई हो रही है बैंक्रप्सी की, तो बैंकर्स के सामने जो प्रपोजल रखा गया था जेपी एसोसिएट की तरफ से वो उनको पसंद नहीं आया और इसने पूरा मामला बिगाड़ दिया। तो यहाँ पे जेपी एसोसिएट 16,200 करोड़ रुपीज़ में वन टाइम सेटलमेंट करना चाहते हैं बैंकर्स के साथ में, लेकिन एनसीएलटी की जो आज जो सुनवाई उसमें बैंकर्स ने इस प्रस्ताव को मंजूर नहीं किया। तो आज एनसीएलएटी की तरफ से सुनील कुमार शर्मा जो सस्पेंडेड बोर्ड जेपी एसोसिएट की तरफ से उनको यहाँ पे नियुक्त किया गया है, जिन्होंने एनसीएलटी की कार्रवाई जो तीन जून का ऑर्डर था उसको चैलेंज किया था, तो वहाँ पे एनसीएलटी में उनकी सुनवाई हुई। यहाँ पे सुनवाई के दौरान बैंकर्स की तरफ से जो एसोसिएशन उनकी तरफ से कहा गया एनसीएलटी में कि हमने देख सकते हो कि जेपी एसोसिएट के ऊपर 2017 से जो उनका पैसा बकाया उसके तहत उनके ऊपर इंसॉल्वेंसी पीएलए के लिए हमने कार्रवाई शुरू की है, क्योंकि पिछले सात सालों से सेटलमेंट हो नहीं पाया। तो यहाँ पे जो वन टाइम सेटलमेंट के तहत देखें तो 200 करोड़ रुपए की अपफ्रंट रकम देने की बात है और बाकी 16,000 करोड़ जो है वो 18 महीने में चुकाया जाएगा और यही जो बात है वो पसंद नहीं आई है बैंकर्स को। यहाँ पे जो टोटल ड्यूज है लेंडर्स का वो छब्बीस हज़ार करोड़ के आसपास है। अब यहाँ पे सबसे जो बड़ी बात है कि जो ओटीएस यानी वन टाइम सेटलमेंट प्रपोजल है वो ट्रिब्यूनल के सामने अभी आया और देख सकते हो कि ये लेंडर्स की तरफ से जो उनका जवाब आया वो लास्ट मिनट में आया, तो अभी पूरी सुनवाई हो नहीं पाई है। तो इसीलिए एनसीएलएटी इसके ऊपर आगे भी सुनवाई जारी रखेंगे। जो वन टाइम सेटलमेंट जो पेश किया गया है उसमें उनकी क्या, उनके रेस्पॉन्स क्या है, वो क्या उसमें और ऐड करना चाहते हैं। तो ये तीन जुलाई को फिर से इसकी सुनवाई आगे होगी एनसीएलएटी के अंदर और उसके बाद में क्या जो लैंडर्स है वो मान जाते हैं और अगर नहीं मानेंगे तो फिर बैंक करप्सी की कार्रवाई आगे बढ़ेगी और इसी वजह से, इस डर की वजह से आज इसमें लोअर सर्किट लग गया जेपी एसोसिएट में। लेकिन अब सवाल यह है कि जेपी एसोसिएट और jaiprakash power ventures limited भले ही एक ही ग्रुप की कंपनियां हो, जेपी एसोसिएट की सब्सिडी है jp power, लेकिन क्लेरिफिकेशन दे दिया गया है jp power की तरफ से कि उनका बोर्ड पूरा अलग है, उनका मैनेजमेंट अलग है, उनके सारे के सारे जो देनदार या जेपी एसोसिएट का उसका jp power से कोई लेना देना नहीं है। और इसी वजह से आज इस स्टॉक के अंदर गिरावट नहीं हुई बल्कि अपर सर्किट लगा, क्योंकि वाकई में कंपनी का बिजनेस अच्छा है और आने वाले समय क्वार्टर वन में और बेहतर प्रदर्शन की उम्मीद करें। और इसी वजह से यहाँ पे देख सकते हो कि आपके पास भी मौका, अगर आपके पास जेपी एसोसिएट के शेयर है तो आप उसके बदले में jp power ले लें, क्योंकि ये कंपनी का कारोबार अच्छा है। आप इसके फंडामेंटल से भी समझ सकते हैं। इस समय मार्केट कैप थर्टीन थाउजेंड टेन करोड़ के आसपास है। करंट प्राइस की ट्वेंटी पॉइंट वन जीरो की है। अगर लो देखें तो फाइव पॉइंट नाइन जीरो और हाई ट्वेंटी फोर का। फिलहाल ऊपर के लेवल से चार रुपये स्टॉक नीचे मिल रहा है, यानी डिस्काउंट प्राइस में मिल रहा है। और क्योंकि इसकी ऑल टाइम हाई तो ऑलरेडी एक सौ चालीस के आसपास, उस हिसाब से तो बहुत ही सस्ता स्टॉक मिल रहा है। स्टॉक का पी नाइन पॉइंट एट सेवन है, जो बहुत ही अच्छी बात है। और इसकी बुक वैल्यू ऑलरेडी sixteen point seven zero के आसपास है, यानी अपनी बुक वैल्यू से थोड़ा ही ऊपर इस समय स्टॉक आपको मिल रहा है, यानी बहुत सस्ता valuation. R O C fourteen zero fourteen percent के आसपास, जो बहुत ही अच्छी बात है। और आर ओ ई भी ट्वेल्व पॉइंट एट परसेंट के आसपास है। फेस वैल्यू टेन, तो आप ये देख सकते हो कि penny stock होने के बावजूद भी इसके फंडामेंटल बहुत अच्छे हैं, जो इसमें निवेश के लिए हमें प्रेरित कर सकते हैं। अब यहाँ पे कुछ जो डील है उन डील की तरफ चलते हैं। तो सुबह नौ बजकर सत्रह मिनट पर नाइनटीन पॉइंट फोर जीरो की प्राइस से seven lakh twenty seven thousand share की खरीदारी हुई। तो फिर नौ बजकर अठारह मिनट पर नाइनटीन पॉइंट फोर सिक्स की प्राइस से seven lakh ninety one thousand share की खरीदारी और हुई। फिर दस बजकर पंद्रह मिनट पर ट्वेंटी पॉइंट जीरो टू की प्राइस से twelve lakh eighty six thousand share की बड़ी खरीदारी हुई। तो फिर ग्यारह बजकर तैंतीस मिनट पर ट्वेंटी पॉइंट जीरो फाइव की प्राइस से eight lakh thirty nine thousand share की एक बिकवाली खरीदारी और हुई। और उसके बाद अगर आप देखें बारह बजकर सोलह मिनट पर ट्वेंटी पॉइंट वन टू की प्राइस से ten lakh forty three thousand share की खरीदारी हुई। तो बारह बजकर सोलह मिनट उसी समय ट्वेंटी पॉइंट वन जीरो की प्राइस से sixty lakh forty thousand share की बम्पर खरीदारी हुई, यानी किसी बड़े फंड हाउस ने भारी भरकम शेयर खरीदे, करीब सत्तर लाख शेयर खरीदे। और इससे हम कह सकते हैं कि यहाँ पे एक अच्छी तेजी की शुरुआत हो सकती है। फिर बारह बजकर सत्रह मिनट पर ट्वेंटी पॉइंट वन थ्री की प्राइस से यहाँ पे seven lakh thirty four thousand share की एक खरीदारी और हुई, यानी किसी बड़े फंड हाउस ने ये शेयर साथ में खरीदे। और फिर बारह बजकर अठारह मिनट पर ट्वेंटी पॉइंट वन थ्री की प्राइस से twenty one lakh sixty eight thousand share की एक बड़ी खरीदारी और हुई, यानी ये सारे शेयर अगर जोड़ दे तो करीब एक करोड़ के आसपास किसी ने शेयर खरीदे, यानी भारी भरकम खरीदारी की है, किसी ने करोड़ों शेयर उठाए। अब यहाँ पे एक बजकर उनपचास मिनट पर ट्वेंटी पॉइंट वन थ्री की प्राइस से ट्वेंटी लाख शेयरों की एक बड़ी खरीदारी और हुई। तो क्लियरली आप देख सकते हो कि जम के खरीदारी हो रही है और क्यों ना हो पावर सेक्टर के लिए सरकार की तरफ से और बड़ी कुछ अनाउंसमेंट हो सकती है। इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन लगातार बढ़ रहा है, ऐसे में ये कंपनी कमाल कर सकती है। इसके पास ऑलरेडी थर्मल पावर प्लांट भी है काफ़ी बड़ा और खुद की दो कोल माइंस भी है, और इसीलिए इसका ये प्लस पॉइंट है और आने वाले समय ये स्टॉक बेहतर प्रदर्शन कर सकता है। ऐसे में निवेश किया जा सकता है इस लेवल पे। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर्स बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.